Guys welcome back to a new blog और गाइस आज हम अनबॉक्स करने वाले हैं इस MacBook Air M1 chipset को, जिसे कि मैंने अभी अभी ख़रीदा है एप्पल की वेबसाइट से ही। और मैं आपको इसका एप्पल का ओरिजिनल बिल भी दिखाना चाहता हूँ। एक्चुअली मैं उसमें मेरा एड्रेस लिखा है, इसलिए मैं वो आपको दिखा नहीं सकता हूँ। I still try कि आप लोगों को दिखे ना। गाइस जैसा कि आप लोग देख सकते हैं, ये है वो बिल। ये एप्पल की ओरिजिनल टैक्स इनवॉइस है। एंड इसमें मुझे जीएसटी भी लगा है एटीन परसेंट का। और अगर आप लोग के पास में जीएसटी नंबर है तो आप ट्वेंटी फाइव परसेंट कैशबैक भी ले सकते हैं जीएसटी पे। तो गाइस बात करते हैं इस लैपटॉप के बारे में। पहले तो गाइस ये आज तक का लाइट सबसे ज़्यादा लाइट वेट लैपटॉप है। और इसकी ये guys two fifty six G B की एस एस डी है एट जी बी का इसमें गाइस रैम है। और बाकी सब तो आपको गाइस इसके बारे में स्पेसिफिकेशन सारी एप्पल पे मिल जाएंगी। और आपको कलर देख के तो गाइस समझ आ ही गया होगा कि मैंने गोल्डन कलर का लिया है। और चलिए बात करते हैं इसके बारे में। गाइस इसे मैं पहले अनबॉक्स कर चुका हूँ, इसलिए इस पर सेफ्टी सील नहीं लगी है, क्योंकि वो डिलीवरी बॉय एप्पल का मुझे बार बार कह रहा था कि सर आप प्लीज़ अनबॉक्स कर लीजिए। काफ़ी लोग ये कहते हैं कि चेंज करा लेते हैं सिक्स डेज़ में या कुछ, तो इसे मैंने जो है पहले ही एक बारी अनबॉक्स कर लिया था। गाइस ये है हमारा मेन MacBook M1। Guys इसे मैं पहले एक बारी बूट कर चुका था, जैसा कि आप देख सकते हैं। एप्पल का लोगो आ गया है और काफ़ी सूदिंग साउंड के साथ में आया है। जब तक ये बूट होता है इसको हम साइड पे रख देते हैं। और गाइस तब तक हम लोग जो है बात करते हैं इसके अंदर के एक्स्ट्रा एक्सेसरीज़ के बारे में। गाइस एक ये मैनुअल एटसेट्रा आई है इस बारी भी, और मैकबुक एयर मैनुअल। और गाइस इस बारी इसमें थोड़े बड़े एनलार्ज्ड जो है Apple stickers that too golden colour में मिले हैं, ये काफ़ी अच्छी बात है। और बाकी आप लोगों को सारी इसकी मैनुअल्स वगैरह तो पता ही है। That's it guys. और अंदर आपको मैकबुक के अंदर सिर्फ आईफोन्स में तो गाइस निकाल दिया है, सी टाइप का एक थर्टी फाइव वाट्स का फास्ट चार्जिंग का अडाप्टर मिला है। और गाइस एक्चुअली मैंने इसकी वायर खोल ली थी क्योंकि मुझे इसको फर्स्ट बूट के लिए चार्ज करना था, तो मैंने इसे एक्चुअली वापस से वाइंड करा, उसमें मैंने ये प्रोटेक्टर चढ़ा लिया था। तो गाइस काफ़ी लंबी guys around two metres long ये C type to C type की वायर है। गाइस इस बार इन्होंने सी टाइप का ही पोर्ट दिया है, जैसे कि आप देख सकते हो C type to C type wire है ये। और गाइस चलिए गाइस आगे बात करते हैं। आ, बाकी गाइस इसके अंदर और कुछ नहीं आता है इस बारी की बॉक्स कंटेंट में। तो गाइस चलिए बात करते हैं इस मैकबुक के बारे में, जिसका कि हम लोग काफ़ी टाइम से वेट कर रहे थे। तो वो गाइस ये मैकबुक का मैंने फर्स्ट बूट ऑन कर दिया था, इस पर कर्सर आ गया है और ये एप्पल का लोगो है। गाइस ये लोड हो रहा है।
जैसे कि आप लोग देख सकते हैं अभी ये लोड हो रहा है। ये आप लोग देख सकते हैं लोड हो गया है और अब ये बूट हो रहा है। गाइस ये इसका एक्चुअली सेकंड बूट है, फर्स्ट बूट नहीं है, क्योंकि मैंने इसे पहले खोल के चेक किया था। जैसा कि मैंने आपको बताया डिलीवरी बॉय ने मेरे को कहा था, और मैंने इसे जेन्युइन एप्पल की वेबसाइट से डायरेक्टली ऑर्डर करा है। और गाइज़ अगर आप लोग कोई यूनिवर्सिटी स्टूडेंट है या कोई कॉलेज स्टूडेंट, तो आपको इस पर जो है twenty to twenty eight percent जो है स्टूडेंट डिस्काउंट मिल जाएगा, but you need to have your university ID with it, तभी आप ये डिस्काउंट यूनी पे, यूनी एप्पल पे क्लेम कर सकते हैं। बाकी और गाइज इस पे एच डी एफ सी पे जो है सिक्स थाउजेंड रुपीज़ का कैशबैक भी है। आ, आप एक बारी जाके एप्पल स्टोर पे as soon as it's open after the lockdown ends, आप लोग वहाँ जाके एक बारी कंफर्म कर सकते हैं। uh, मैंने तो एक्चुअली से घर भी मंगा लिया था क्योंकि लॉकडाउन चल रहा था। और गाइज़ आप लोगों के लिए व्लॉग्स या मेरे जो मेरा मेन जो मेरा काम होता है फ़ोटो एडिटिंग या कुछ भी होता है, तो मैं कॉल फ़ोन पे करना या विंडोज़ पे करना मेरे लिए मुश्किल हो जाता है गाइज़। तो अब अब का जो व्लॉग एडिट होगा और जितने भी व्लॉग्स होंगे वो सब मैं इस पे ही I MOVIE पे ही एडिट करूँगा। और गाइज़ जैसे जैसे थोड़ा सा मैं बेटर होता जाऊँगा, मैं I was thinking to buy the Final Cut Pro, जो कि एप्पल का अपना खुद का एक सॉफ्टवेयर है एडिटिंग के लिए। uh, तो चलिए गाइज़ ये स्टार्ट हो रहा है, देख सकते हैं गाइज़ ये बूट अप हो गया है और फर्स्ट बूट पे इसका ये कवर पे जा रहा है। और मैंने इसे एक्चुअली पहले ही लॉगिन कर दिया था जब मैंने इसे फर्स्ट बूट दिया था। गाइज़ इसमें फर्स्ट थिंग जो आप लोग नोटिस करेंगे, मैकबुक एयर के नए कीबोर्ड के अंदर, इंग्लिश यूएस कीबोर्ड के अंदर टच आईडी आ गया, यानी कि आप इसे फिंगर टच से भी खोल सकते हैं। अभी गाइज़ मैं इसके अंदर अपना पासवर्ड डालूंगा। तो गाइज़ मैंने अपना पासवर्ड डाल दिया है और ये मैं इसे ओपन कर रहा हूँ और गाइज़ ये लोड हो रहा है। और गाइज़ अभी तक का this has been announced as the fastest laptop ever. Guys इसे जो है guys fastest laptop of 2021 announce कर दिया गया है गाइज़। जैसा कि आप लोग देख सकते हैं, मैं इसकी ब्राइटनेस बढ़ा देता हूँ एक बारी। गाइज़ ये है इसका फर्स्ट ओवरव्यू जब आप लोग इसे देखेंगे एक बारी गाइज़। और गाइज़ ये मेरी एक्चुअली थोड़ी सी ऐप्स खुली हुई हैं, मैं इससे पहले एक मीट में था, मीटिंग पे था। गाइज़ ये आप लोग देख सकते हैं, ये इसका मेन फ्रंट पेज है, ओवरव्यू है। गाइस इसमें मैंने ऑल गाइज़ ये सारी इसकी प्री इंस्टॉल्ड ऐप्स होती हैं और ये two fifty six G B variant है। ये बेस वेरिएंट है गाइस, क्योंकि आप लोग कहते हैं कि आ, लोगों को, कई लोगों को, मैक्सिमम लोगों को गाइस बेस वेरिएंट प्रेफर करना होता है क्योंकि ज़्यादा प्रो लेवल की एडिटिंग वगैरह करते नहीं है, लोड नहीं डालते हैं लैपटॉप पे। इसलिए गाइस मैंने टू फिफ्टी सिक्स लिया है। और अगर कभी मुझे इसकी एस एस डी बढ़वानी भी होगी तो मैं एप्पल स्टोर जाके डायरेक्ट बढ़वा लूँगा। और गाइज़ मैंने जब ये लैपटॉप लिया था, अराउंड फिफ्टीन ट्वेंटी डेज़ हो गए थे। uh, तब तक मैंने इसे खोला नहीं था। तब गाइज़ इसकी एस एस डी थी two fifty six G B मैंने इसे एप्पल से ही होम डिलीवरी पे इसकी एस एस डी जो है five hundred and twelve G B की कराई है। उसका आपको अराउंड फिफ्टीन थाउज़ेंड अलग से चार्ज लगता है। बट गाइज़ अगर आप एप्पल स्टोर पे ही जाके इसे जो है कॉन्फ़िगर कर देते हैं फाइव हंड्रेड ट्वेल्व में तो गाइज़ वो आपको मच चीपर पड़ेगा। मैं आप लोग को सजेस्ट करूँगा कि आप लोग को अगर लेना है तो आप लोग वहीं से ले सकते हैं। और गाइज़ फोर के एच डी आर की स्क्रीन है, ये इसका अबाउट है Apple MacBook Apple M one RAM eight G B this is the serial number guys ये डिस्प्ले इसका थर्टीन पॉइंट थर्टीन इंच का बिल्ट इन रेटिना डिस्प्ले है। और गाइज़ ये स्टोरेज ये सपोर्ट और गाइज़ मैंने इस मैकबुक की एक्चुअल कॉस्ट जो है वो नाइन्टी फोर थाउज़ेंड है बट मैंने इसके ऊपर एप्पल केयर प्लस लिया था, जिसमें कि एक साल की वारंटी जो आपको इसके साथ में मिलती है वन ईयर की, उसके साथ में अगर आप जो है टू इयर्स मोर की वारंटी लेते हैं तो जो है गाइज़ आप लोग को आ, आ, इस ये लैपटॉप अगर कहीं से भी इतना सा भी गाइज़ ख़राब होता है तो ये लोग आपको फ्री ऑफ कॉस्ट या जो चार्जेस लगेंगे गाइस मतलब गाइस अब सपोज़ इसकी मेरी डिस्प्ले टूट गई या ख़राब हो गई गाइस तो पानी गिर गया या थेफ्ट हो गया गाइस कुछ भी हुआ तो it will cost me around thirty five to forty five thousand rupees to just get this display change this thin display guys लेकिन अगर मैं ये एप्पल केयर प्लस ले लेता हूँ जिसके अंदर ये सारे प्रोडक्ट्स होते हैं इंक्लूड तो गाइज़ मेरे को जो है ये display around around only six to seven thousand rupees जो उनका जीएसटी बिल और उनका जो मेकिंग चार्जेस होते हैं लगाने के, ये डिस्प्ले लगाने के जो उनके चार्जेस होते हैं सर्विस चार्जेस उनके अलावा कुछ भी नहीं देना है। This will be all for free और गाइज़ ये मेरे को इसकी अराउंड ट्वेंटी फाइव थाउज़ेंड की पड़ी और गाइज़ काफ़ी अच्छा था। अलग अलग चीज़ों के अलग अलग रेट के हिसाब से, जैसे आई मैक का आई पैड का आईफोन का। और गाइज़ काफ़ी जल्दी मैं एक IPhone 12 pro भी मैंने एक ऑर्डर किया हुआ है, उसकी भी मैं अनबॉक्सिंग वीडियो डालूंगा। सो आप लोग स्टे ट्यून्ड रहिए और प्लीज़ सब्सक्राइब कर दीजिए गाइज़ प्लीज़ मेरा गोल पूरा कर दीजिए फोर थाउजेंड वॉच आवर्स का और वन थाउजेंड सब्सक्राइबर्स का। और गाइज़ इसमें आपको एडिशनल सपोर्ट मिलेगा, आप एक स्लॉट बुक कर सकते हैं एप्पल केयर प्लस सपोर्ट के लिए और आप इसे sixty days of the Apple product purchase के अंदर ही ले सकते हैं, चाहे आप किसी भी वेबसाइट से लें। उनका विदाउट बिल के जो चीज़ प्रोडक्ट होगा उस पर आपको एप्पल केयर प्लस नहीं मिल पाएगा। सपोजिंगली अगर आपका प्रोडक्ट एक्टिवेट हो जाता है, सपोज आपने बाहर से कोई विदाउट बिल का सामान लिया है और वो एक्टिवेट हो जाता है, यहाँ पे आप जब सीरियल नंबर डाल के चेक करते हैं एप्पल डॉट कॉम पे, तो आपको उसमें मिल जाएगा। तो गाइस जैसा कि आप लोग देख सकते हैं मैं इस पर मैक पे जा रहा हूँ। ये नया आई मैक आया है जो कि मुझे अब लेना है। गाइस बहुत जल्दी मैं ये लेटेस्ट आई मैक भी लूँगा।
That too in red colour और इसकी स्टार्टिंग प्राइस है one lakh twenty two thousand और गाइज़ आपको पता ही है मैं एप्पल केयर प्लस लूँगा। तो जैसा कि आप लोग देख सकते हैं, मैंने MacBook Pro नहीं लिया है क्योंकि वो ओवर ज़्यादा ही प्रो लेवल का हो जाता है। इसलिए मैंने ये मैकबुक एयर लिया है और ये देखिए आप नाइन्टी टू नाइन हंड्रेड इसका चार्जेस हैं। Golden colour guys thirteen point three thirteen three point three inches का रेटिना डिस्प्ले है। एम वन चिप है जो कि सबसे फास्ट है और गाइज़ इसकी जो गाइस परफॉर्मेंस है वो guys up to sixteen G B RAM तक जो है बढ़ सकती है। टू टी बी तक की गाइस मैक्सिमम कॉन्फ़िगरेबल स्टोरेज है। और गाइज़ अगर मैं चाहूँ तो इसको मैं टू टी बी यानी कि टू टू थाउज़ेंड टेराबाइट तक का भी करा सकता हूँ। एटीन आवर्स की बैटरी लाइफ है गाइज़ मैंने इसे रेगुलरली यूज़ करके एक दिन इसका टेस्ट किया था बैटरी का। गाइज़ आपको ये मैक्सिमम अगर आप मैक्सिमम आप सपोज़ यूट्यूब चला रहे हैं रेंडरिंग कर रहे हैं एडिटिंग कर रहे हैं तो गाइज़ ये आपको around around fourteen to fifteen hours को तो, तो का तो बैटरी लाइफ गाइज़ आराम से दे सकता है। गाइज़ सेवन ट्वेंटी मेगा का आगे जो है इसका फ्रंट कैमरा है उस पर लाइट जलती है जब आप फेस टाइम करते हैं और ये बहुत ही अच्छा फीचर दिया है। क्योंकि गाइज़ जब आप रात में होते हैं तब ये लाइट काफ़ी ज़्यादा काम आती है। वन पॉइंट टू नाइन के जी का इसका वेट है यानी कि पिछले मैकबुक से बहुत माइनर सा फ़र्क है गाइज़ टच आईडी इसमें दिया हुआ है और अगर आप MacBook Pro लेते हैं तो गाइज़ ये फ्रंट की जितनी भी लाइन है ये सारी आपको फिंगर टच मिलती है। But that is of no use guys वो सिर्फ़ एक देख दिखाने की चीज़ है कि ये फिंगर टच है। बाकी का अगर कीबोर्ड होता then I would have preferred for the Mac Pro only guys ये साथ में एक्सेसरीज हैं माउस है कीबोर्ड है, ये आपको चार्जर साथ में मिलता है एयरपॉड्स प्रो गाइस इसमें से मैंने मैकबुक ले लिया है माउस ऑर्डर किया हुआ है वायर मेरे पास है और एयरपॉड्स प्रो हैं। सिर्फ़ कीबोर्ड और कवर रहते हैं। कवर जो है गाइस मेरे को इस पर ट्रांसपेरेंट लगाना है, नहीं तो ये बाहर से स्क्रैच हो जाएगा। वो गाइस जैसे ही लॉकडाउन खुलता है, मैं एप्पल स्टोर जाके ले लूँगा। और गाइज़ ये बिल्ट इन ऐप्स आती हैं। और गाइज़ इसके अंदर जो आई आ, अपना गाइज़ इसके अंदर जो I MOVIE आता है वो गाइज़ बहुत ही स्मूथ चलता है गाइज़ मैंने इसको ट्राई किया है। इतना स्मूथ है गाइज़ कि आप लोग सोच भी नहीं सकते हैं। और गाइज़ ये एप्पल की वेबसाइट है। ये ट्वेल्व का इसका जो है मेन कवर पेज है गाइज़ ये ट्वेल्व IPHONE 12 हैं और ट्वेल्व मिनी गाइज़ ये मैंने ऑर्डर किया है IPHONE 12 pro और कलर जो है वो आप लोग को पता लगेगा। एप्पल ने अपना ट्रेडमार्क कलर बना दिया है। This is the iPhone 12 pro और इसके प्राइसिंग्स और डिटेल्स के बारे में मैं आपको नेक्स्ट वीडियो में बताऊँगा। तो गाइज़ आज की वीडियो में ये ही और गाइज़ आज है ट्वेंटी एथ मई और गाइज़ जब मैं आपको एक और बात बता दूँ जाने से पहले गाइज़ इस मैकबुक पे मैंने प्ले स्टेशन फोर्टनाइट और गाइज़ तीन चार कॉल ऑफ़ ड्यूटी वगैरह वगैरह गाइज़ मैंने बहुत सारी गेम्स ट्राई करी। गाइज़ इतना स्मूथ चलता है ये कि आप सोच भी नहीं सकते हो, इतना स्मूथ और गाइज़ इसका डिस्प्ले इतना अच्छा इतना ब्राइट है। और गाइज़ इसकी गाइज़ कीबोर्ड की जो है लाइट भी आप यहाँ से जो है गाइज़ बैकलिट कीबोर्ड मिलता है इसके अंदर, जो कि आप यहाँ से कंट्रोल कर सकते हैं। अभी एक्चुअली लाइट काफ़ी सारी है, इसलिए आपको नज़र नहीं आ रहा होगा बट रात में एक्चुअली काफ़ी सारी होती है।
गाइस इससे आप एयर ड्रॉप कर सकते हैं एटसेट्रा और guys that's it for this vlog और uh, मैं आप लोग को सजेस्ट करूँगा that you should totally buy this laptop guys आज तक का फास्टेस्ट है बैटरी लाइफ काफ़ी अच्छा है और लुक्स में तो आपको पता ही है गोल्डन कलर एप्पल ने पहली बारी अपने मैकबुक में लॉन्च किया है। So guys that's it for this vlog मिलते हैं आपको अपने नेक्स्ट व्लॉग में जो कि IPhone 12 pro का। और please guys please subscribe like and share my video.